क्या आप लोग चाहते हो कि आप लोग का बी आर रैंक डायमंड से Master हो जाए, लेकिन आप लोग Master नहीं जा पा रहे हो because आप लोग का काफ़ी सारा माइनस लग रहा है और आप लोग Master नहीं लगा पा रहे हो सीजन नंबर 32 में।
हाँ। अरे हाँ भाई हाँ।
तो कोई बात नहीं, आपका भाई है ना। आज की इस वीडियो के अंदर आप लोग को काफ़ी मस्त वाला ट्रिक बताया हूँ जिससे आप लोग सोलो के अंदर काफ़ी ईजिली Master लगा लोगे।
क्या बात, ये क्या बात करता है यार।
और भाई लोग वीडियो को एंड तक देखना because इस वीडियो के अंदर मैंने काफ़ी कुछ कवर किया है जिससे ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला।
अच्छा,
और भाई लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट एक एक लाइक कर लो, क्योंकि ये वीडियो बनाने में तुम्हारे भाई का काफ़ी ही मेहनत लगा है, तो फटाफट एक एक लाइक कर देना। और भाई चैनल पे नहीं हो तो यहाँ से सब्सक्राइब कर लेना अगर आगे भी चाहते हो कि ऐसी वीडियोज़ आप लोग को मिलती रहे जिससे आप लोग को रैंक पुश में काफ़ी हेल्प हो, तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लो।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर वन के बारे में, जिसमें आप लोग को बताया हूँ कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के बारे में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोग के लिए। तो बात करते हैं फर्स्ट में मैंने कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में कौन सा कैरेक्टर यूज़ करा। तो भाई फर्स्ट में मैंने करा है लुकीटा कैरेक्टर, जिससे आप लोग पूरा का पूरा गेम के अंदर 280 एचपी के साथ खेल सकते हो, तो समझ ही सकते हो ये कैरेक्टर कितना काम का होने वाला है। और भाई सेकेंड में मैंने एक्टिव स्किल्स में यूज़ करा है वुकोंग कैरेक्टर। अगर आप लोग के कैरेक्टर यूज़ करते हो वो भी कर सकते हो, दोनों कैरेक्टर काफ़ी बढ़िया है। और थर्ड में मैंने यूज़ करा है लूना कैरेक्टर, जिससे आप लोग का मूवमेंट स्पीड और रेट ऑफ फायर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो समझ ही सकते हो ये भी कैरेक्टर कितना काम का होने वाला है। और भाई फोर्थ में मैंने यूज़ करा है यहाँ पे मारू कैरेक्टर, जिससे आप लोग लॉन्ग रेंज वेपन का यहाँ पे डैमेज बढ़ जाएगा, जो समझ ही सकते हो ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन कितना काम का होने वाला है आप लोगों के लिए।
सही बात है।
उसके बाद बारी आती है लॉड आउट की, जिसमें आप लोग को काफ़ी सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन आप लोग को लेके जाना है यहाँ पे बॉनफायर या स्कैनर। मैं तो यहाँ पे स्कैनर लेके जाने वाला हूँ, जिससे आप लोग को स्टार्टिंग टाइम यानी कि लैंडिंग के टाइम हेल्प होगा और लास्ट जोन के अंदर काफ़ी हेल्प करेगा स्कैनर, तो आप लोग भी स्कैनर लेके जा सकते हो। उसके बाद बारी आती है पेट के स्किल में, जिसमें आप लोग को काफ़ी सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन आप लोग को लेके जाना है फैल्को पेट, जो आप लोग को काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा लैंडिंग के टाइम। आप लोग का लैंडिंग काफ़ी स्पीड में होगा, जिससे आप लोग लूट काफ़ी स्पीड में कर पाओगे।
बाप रे!
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर टू के बारे में, जिसमें आप लोग को बताने वाला हूँ लैंडिंग के बारे में, जो कि आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और एक चीज़ पहले ही बता देता हूँ, आप लोग का जो लैंडिंग रहना चाहिए ना, थोड़ा सा अटैकिंग रहना चाहिए, जिससे आप लोग के स्टार्टिंग किल चार पाँच ईजिली निकल जाए। पहले तो यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे जाने वाला हूँ क्लॉक टावर, जहाँ पे तीन चार बंदे तो ईजिली मेरे को मिल ही जाएंगे और तीन चार बंदे को मैं फिनिश कर दूंगा। अगर तीन चार बंदे को फिनिश ना कर पाया, बीच में अगर मैं मर गया, तो भाई मैं सोलो के अंदर रिवाइव हो सकता हूँ, जो आप लोग को अच्छे से पता है कि तीन मिनट से पहले मरते तो एक बार आप लोग सोलो के अंदर रिवाइव हो पाओगे। तो भाई ये ट्रिक का आप लोग जरूर यूज करना, जिससे आप लोग को स्टार्टिंग के चार पांच किल ईजिली निकल जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हो मेरी लैंडिंग हो चुकी है क्लॉक टावर पे, और भाई जानते ही हो क्लॉक टावर पे तो तीन चार बंदे मेरे को काफ़ी ईजिली मिल जाएंगे। तो भाई ट्रिक जरूर यूज़ करना और अभी के टाइम पे जितने भी आप लोग देखते हो रीजन में बैठे हुए सोलो के, यही ट्रिक यूज़ करते हैं और इसी ट्रिक से वो लोग ईजिली अपना रैंक पुश करते हैं।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
बारी आती है टिप्स नंबर थ्री का, जिसमें आप लोग को बताने वाला हूँ बेस्ट गन कॉम्बिनेशन, जिससे आप लोग काफ़ी सारा किल निकाल पाओ। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे चलाने वाला हूँ स्कार थर्ड चिप और एम टेन थर्ड चिप। और आप लोग को यही क्वेश्चन आता है भाई मेरा किल ही नहीं निकलता, कोई बेस्ट सा गन कॉम्बिनेशन बता दो। तो भाई यहाँ पे स्कार जरूर यूज़ करना, because की अभी के टाइम पे स्कार का जो रेट ऑफ फायर और भाई जो डैमेज देता है काफ़ी ही अलग है। और आप लोग को पहले से यहाँ पे मारो कैरेक्टर लगा हुआ है, जिससे आप लोग का लॉन्ग रेंज का डैमेज काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। 35 के आसपास आप लोग को पड़ेगा स्कार का डैमेज। और यहाँ पे क्लोज रेंज में आप लोग यूज़ कर सकते हो एम टेन थर्ड, जो कि काफ़ी तबाही। अगर एम टेन थर्ड कर लेते हो आप, फिर आप लोग किसी भी बंदे को काफ़ी ईजिली फिनिश कर पाओगे।
क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर फोर के बारे में, जिसमें आप लोग को बताने वाला हूँ कैंपिंग के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिससे आप लोग बुइया और अपना पोजीशन पॉइंट काफ़ी इजीली निकाल सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मेरे दो किल तो काफ़ी स्टार्टिंग में निकल चुके थे और तीसरा किल भी मेरे को काफ़ी इजीली यहाँ से मिल जाएगा कैंपिंग करते ही करते। तो आप लोग भी कैंपिंग जरूर करना, जिससे आप लोग का पोजिशन पॉइंट काफ़ी ईजिली निकलेगा। और भाई अगर जोन आपके ऊपर बन गया तो आप लोग बुइया भी काफ़ी ईजिली निकाल सकते हो। तो भाई ये ट्रिक जरूर यूज़ करना है यहाँ पे कैंपिंग वाला। और भाई ये ट्रिक मैं बहुत पहले से यूज़ करता हूँ और काफ़ी हेल्प करता है मेरा रैंक प्लस करने में।
बताओ।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर फाइव की, जिसमें आप लोग को बताने वाला हूँ जोन कवर कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हो थर्ड जोन श्रिंक हो रहा था और मैं यहाँ पे जोन कवर कर रहा था, because कि अभी के टाइम पे ना आप लोग जोन के अंदर सर्वाइव नहीं कर सकते, काफ़ी ज़्यादा जोन काटता है। तो आप लोग जोन कवर जरूर कर लेना। अगर पाँच किल आप लोग स्टार्टिंग में कर लिए और टॉप टेन से पहले मर गए तो आप लोग को अच्छा खासा प्लस भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग जोन कवर जरूर करना। और यहाँ पे देख सकते हो मैं इस एल शेप को कैंप करने वाला हूँ, जिससे मेरे को काफ़ी फायदा होगा। फर्स्ट चीज़ यहाँ से मैं काफ़ी सारे किल निकाल पाऊंगा काफ़ी ईजिली और काफ़ी ज़्यादा डैमेज भी निकालूंगा, जिससे मेरा रैंक प्लस काफ़ी स्पीड में होगा।
बात तो सही है।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर सिक्स के बारे में, जिसमें आप लोग को बताने वाला हूँ लास्ट जोन के बारे में, जहाँ पे काफ़ी सारे भाई लोग गलती करते हैं और भैया मिस कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो टोटल बंदे बचे हुए थे तीन, और भाई यहाँ पे आप लोग क्या करते हो, फाइट लेना स्टार्ट कर देते हो लास्ट जोन में। आप लोग को ऐसा नहीं करना है, आप लोग बिल्कुल होल्ड कर लेना, जिससे आप लोग को काफ़ी फ़ायदा होगा। फर्स्ट फ़ायदा ये होगा कि आप लोग काफ़ी ईजिली भैया निकाल पाओगे। और यहाँ पे देख सकते हो जितने भी बंदे बचे हुए उनको पहले फाइट करने देना, और जो लास्ट में बंदा बचेगा उससे फाइट करके आप लोग ईजिली बुइया निकाल लेना। तो भाई ये ट्रिक ना जरूर यूज़ करना, ये ट्रिक मैं भी यूज़ करता हूँ लास्ट जोन में और सारे गेम काफ़ी ईजिली बुइया निकाल लेता हूँ।
अरे बाबा!
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर सेवन के बारे में, यानी वन we one situation के बारे में। यहाँ पे देख सकते हो एक बंदे को मैंने डाउन करा, इसको फटाफट फिनिश करते हैं। अब लास्ट बंदा बचा हुआ है वन we one situation. भाई यो भी बंदा मेरे को दिख चुका है। अगर आप लोग को नहीं दिखता तो आप लोग यहाँ पे स्कैनर चला सकते थे जिससे बंदा स्पॉट हो जाता है। इसको फटाफट डाउन करा, यहाँ पे फिनिश करता हूँ और इस गेम को काफ़ी ईजिली बुया निकाल लेता हूँ। और भाई जितने भी ट्रिक बताया हूँ ना, हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है और ये ट्रिक लगा के आप लोग ईजिली हर एक गेम में बुया निकाल सकते हो और अपना रैंक प्लस कर सकते हो। यहाँ पे मेरा देख सकते हो कितना तगड़ा प्लस लगा और मेरे किल भी कितने अच्छे खासे निकले। तो ये ट्रिक आप लोग जरूर यूज करना।
ठीक है।
सो लोग होप करते हैं इस वीडियो से आप लोग को काफ़ी अच्छा खासा हेल्प हुआ होगा Master लगाने में। तो भाई वीडियो को जरूर से एक लाइक करना, because कि ये वीडियो बनाने में ना तुम्हारे भाई का काफ़ी ही मेहनत लगा है। तो फटाफट एक एक लाइक कर देना और भाई चैनल पे नहीं हो तो यहाँ से सब्सक्राइब कर देना। अगर आगे भी ऐसी वीडियो चाहते हो जिससे आप लोग का हेल्प हो तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर देना। और भाई लोग आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखना, बाय बाय।